बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक ऐसा अमर्यादित बयान दे दिया है जिसको लेकर पूरे देश में तहलका मचा हुआ है। सियासत पूरी तरह से गरमाई हुई है। विपक्ष जो बीजेपी है वो पूरी तरह से हमलावर है नीतीश कुमार पे, और इस पूरे मुद्दे को लेकर महिला आयोग भी अब काफ़ी सख्त चेतावनी दी, माफ़ी मांगने की बात कही, जिसके बाद नीतीश ने माफ़ी भी मांग लिया। वो बयान ऐसा है कि हम आपको यहाँ वीडियो में सुना नहीं सकते हैं। आ, हमारे साथ हमारी साथी प्रियंका जी हैं। प्रियंका जी, जब इस तरह के बयान, खास करके एक ऐसा इंसान जो एक प्रदेश का मुख्यमंत्री है, जब ऐसे बयान वो भी सदन में आते हैं, कितना कुछ लगता है कि मतलब इतने बड़े पद पे रहते हुए आप इस तरह के बयान देते हैं?
जी बिल्कुल, अगर आप मुख्यमंत्री हैं तो आपसे उम्मीद की जाती है कि जो भी आप शब्द बोल रहे हैं उसका चयन आप बिल्कुल उचित तरीके से करें। वहाँ पे शिक्षा की बात हो रही थी, आरक्षण की बात हो रही थी, उस बीच में उन्होंने ये मुद्दा उठाया जिसमें उन्होंने जो शब्दों का चयन किया वो बिल्कुल भी ठीक नहीं था, उसको बिल्कुल भी आप सही नहीं ठहरा सकते हैं।
बिल्कुल सही बात है, हाँ।
तो इस तरीके की अगर मुख्यमंत्री इस तरीके की बातें बोल रहे हैं तो जाहिर सी बात है प्रदेश में किस तरीके का माहौल होगा। और महिलाओं के खिलाफ अगर महिलाओं के लिए माफ़ करिएगा, महिलाओं के लिए अगर आप किसी भी प्रकार के शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं, वहाँ पे भी महिलाएं होती हैं, तो उन शब्दों का प्रयोग तो आपको ठीक प्रकार से ही करना चाहिए।
हम्म। जी। बिल्कुल। शब्दों का प्रयोग ठीक प्रकार से करना चाहिए, क्योंकि ऐसा मुद्दा था, मुद्दा भले ही ज़रूरी मुद्दा था, लेकिन जिस तरीके से नीतीश कुमार उसको बोले हैं, उन चीज़ों को लेकर लोगों में बहुत नाराज़गी है, महिलाएं काफ़ी नाराज़ हैं। आपको क्या लगता है कि सदन में ये पहली बार तो है नहीं, तमाम बार इस तरह की चीज़ें हुई हैं, क्या ये लोग जुबान फिसल जाती है या जानबूझ के चीज़ें होती हैं?
देखिए सर, जुबान नहीं फिसलती है, कभी कभी लोग ऐसे बयान दे ही देते हैं। अभी हाल ही में एक बीजेपी के मुख्यमंत्री थे जिन्होंने लड़कियों के स्कर्ट और कपड़े पे लेके बयान दिया था कि जींस नहीं पहने, तो ये कहीं वैसा बयान नहीं है, नया बयान नहीं, पुराना बयान देते चले आ रहे हैं।
जी।
तो जो कल नीतीश कुमार ने बयान दिया है, एक तो शिक्षा पे लेके बयान दे रहे थे, शिक्षा से लेते लेते कहाँ पहुँचा दिया बयान। ये कोई ऐसा बयान तो है नहीं, बहुत ही गलत बयान है जिसको कोई भी नहीं बर्दाश्त करेगा, चाहे वो महिला हो या पुरुष हो।
प्रियंका जी, ये बताइए कि नीतीश कुमार ने माफ़ी मांग ली, वो बार बार कह रहे हैं कि मैं तो माफ़ी मांग लिया, तो क्या माफ़ी मांग लेने भर से ये चीज़ें बदल जाती हैं? क्या इस पे बहस नहीं होगी, उन्होंने माफ़ी मांग ली तो?
नहीं, बिल्कुल इस पे बहस होगी और होनी भी चाहिए, क्योंकि जैसे नीतीश कुमार ने बोलते समय नीतीश कुमार ने बोलते समय नहीं सोचा कि वो क्या बोल रहे हैं, क्योंकि अब जब बोल रहे हो और आप मुख्यमंत्री हो, एक प्रदेश को रिप्रेजेंट करते हो, तो आपको ये पता होता है कि आप जो जिन शब्दों का आप चयन कर रहे हो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो नीतीश कुमार ने जो बयान दिया है वो बिल्कुल भी उस पर अगर वो माफ़ी मांग भी लेते हैं तो भी इस बात पे बहस तो होनी ही चाहिए, क्योंकि ऐसे पहले भी हो चुका है कि जो नेता हैं वो लड़कियों को लेके, महिलाओं को लेके, उनके कपड़ों को लेके अलग-अलग तरीके के बयान देते हैं, तो इस पे बहस तो बिल्कुल होनी ही चाहिए।
बहस बिल्कुल होनी चाहिए और ये इसलिए भी ज़रूरी है, क्योंकि सदन में जहां हम चुन के आपको भेजते हैं और कम से कम इतना तो हम ज़रूर एक इच्छा रखते हैं कि भाई आप जो है उन चीज़ों को कलंकित ना करें, अमर्यादित ना करें, लेकिन सबसे ज़्यादा चीज़ें वही होती हैं। तो ये इमरान, क्या आप देखते हैं कि क्यों ऐसा होता है?
देखिए सर, उन्होंने जो कल बयान दिया तो उनको ये भी पता था कि हमारी भी पार्टी के कई महिला विधायक हैं, उनको ये तो ध्यान में रख के बयान देना चाहिए कि हाँ, उनको ये तो ध्यान में रख के चले बयान दिए, तो कि ये पे ध्यान रख के देना चाहिए कि हमारी भी घर पे कोई महिला है, हमारी भी बीबी, हमारी भी बच्चे, हमारी भी कोई है, तो ये और सदन में भी महिला, तो ये सब ध्यान में रख के उनको बयान देना चाहिए।
बिल्कुल। सदन में कई महिलाएं थी भी उस समय।
जो मुंह में आता है वो बक देते हैं, ये कहाँ हो सकता है? ये नहीं बकना चाहिए कि भाई जो मुँह में आ रहा है सब बकते चले जाइए, ये सब नहीं। जो महिला होती है, महिलाओं को सम्मान आज से नहीं सदियों चलता चला, वहीं महिलाओं को सम्मान दिया जाना चाहिए और दिया जा रहा है, लेकिन मुख्यमंत्री होते हुए भी वो महिलाओं के प्रति ये बयान दे रहे हैं।
और ये मैं इसलिए भी कह रहा था क्योंकि आप देखिए कि सिर्फ महिलाओं पे तो ये लोग टिक्का टिप्पणी करते ही हैं, धर्म विशेष को लेकर भी पिछले दिनों आपने संसद में देखा किस तरह से मुस्लिम समुदाय को लेकर टारगेट किया गया, जिहादी और क्या-क्या चीज़ें बोली गई।
जी जी।
बाद में उन चीज़ों पे ये लोग कह देते हैं कि संसद की चीज़ें हैं, हटा दीजिए और ये नहीं होगा, लेकिन इन ये जब मैसेज जाता है जनता में तो जनता क्या सोचती होगी, क्योंकि चुन के हम आपको भेज रहे हैं और आप वहाँ जाके ये चीज़ें कर रहे हैं।
और जो रमेश बिधूड़ी ने बयान दिया था दानिश कुंवर दानिश के आज़ाद के ऊपर कि भाई ए, क्या नाम है, आतंकवाद और अलग अलग शब्द जो बोले थे, तो वही अभी देख लीजिए इतना हुआ था, उसके बाद लोगों ने बवाल किया था, तो इस पर हो गया था कि भाई उन्होंने संसद में बयान दिया नहीं होना चाहिए, सब हो जाएगा।
जी। जी। जिहादी और ये जी।
तो अभी देख लीजिए सपा के हैं वो नेता हैं स्वामी प्रसाद मौर्य, वो अलग अलग बयान देते हैं, फिर उस पर बीजेपी वाले उन पर घेरते हैं, फिर सपा वाले उन पर घेरते हैं, सब नेता एक दूसरे को घेरते हैं।
तो प्रियंक जी प्रियंका जी, आपको लगता है कि ये नेता लोग कई बार जो इस तरह के बयान होते हैं, नीतीश जी का तो जो मामला है वो अलग ही है, लेकिन जो जैसे धार्मिक ग्रंथों पे बयान देना या महिलाओं के कपड़ों पे, जैसा आपने कहा लड़कियों के कपड़ों पे, उनकी आज़ादी पे तर, तमाम तरह के बयान देना, तो कई बार क्या आपको लगता है कि वो माहौल बनाने के लिए भी करते हैं, थोड़ा फोकस में आने के लिए भी करते हैं?
हाँ, बिल्कुल, अगर जिस तरीके से जब आप बोल रहे हो तो आपको ये तो पता ही होता है कि आप क्या बोल रहे हो और इस तरीके के जो बयान दिए जाते हैं उसका समाज पे गहरा असर पड़ता है और थोड़ी देर की चर्चा में तो वो आ ही जाते हैं कि हाँ, 5-6 हफ्ते के लिए आप न्यूज़ में आ जाते हैं इस तरीके के बयान दे कर के, लेकिन समाज पे उसका क्या असर पड़ रहा है और आप जनता के द्वारा चुनकर एक जगह पे बिठाए गए हैं, उसके बाद आप इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप ये एक न्यूज़ में बने रहने के लिए भी करते हैं तो ये भी बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं है।
बिल्कुल निंदनीय है। तो कुल मिला के बात यही है कि आप किसी ऐसे पद पे बैठे हैं जहां आपसे ये अपेक्षा तो नहीं की जाती है। वैसे भी आप किसी भी पद पे हों, खास करके महिलाओं या इस तरह की जो मुद्दे होते हैं उस पे बोलने से पहले अपनी चीज़ों को तो ज़रूर ही तौलना चाहिए। फिलहाल इस मामले में पूरी तरह से महिला आयोग और जो और भी महिलाएं हैं सबका निशाना नीतीश कुमार पे है और नीतीश कुमार ने माफ़ी ज़रूर मांग ली है, लेकिन काफ़ी ट्रोल हो रहे हैं, लोग उनसे तरह-तरह के सवाल कर रहे हैं और विपक्ष लगातार हमलावर है। अब देखना दिलचस्प होगा कि इसका चुनाव में क्या असर पड़ता है नीतीश कुमार के लिए, क्योंकि विपक्ष के लिए एक बड़े चेहरे के रूप में नीतीश कुमार देखे जा रहे थे, कहीं ना कहीं 2024 में एक पीएम कैंडिडेट के रूप में भी उनका नाम आ रहा था। तो ये जो मुद्दा है, क्या बीजेपी जो है इसको इस कदर भुना सकती है आने वाले चुनाव में कि नीतीश के लिए यही मुद्दा उनके लिए एक बहुत बड़ा धब्बा बन जाए, ये संभव है? फिलहाल देख
ये गठबंधन के लिए साथ भी हो सकता है, क्योंकि गठबंधन के सबसे मजबूत हिस्सा ये बिहार से लेकर बॉम्बे तक सबसे पहले झंडा इन्होंने उठाया गठबंधन का, तो इसी के साथ सबका भी मटिया मिले हो सकता है।
गठबंधन के बिल्कुल बिल्कुल हाँ, तो ये हो सकता है कि इंडिया को भी बड़ा झटका, यानी पूरे विपक्ष को बड़ा झटका लग सकता है, क्योंकि उसके प्रमुख चेहरों में से नीतीश कुमार भी एक हैं। और देखना दिलचस्प होगा कि आगे ये सियासत किस करवट लेती है, लेकिन फिलहाल ये बयान तो सरगर्मी पैदा कर ही चुका है। आप देखते रहिए live UP news 24। नमस्कार।